बाकी सब ठीक, बस चल रहा है। अरे भाई क्या चल रहा है आपको नहीं पता? testbook supercoaching पर चल रहा है एंड ऑफ सीजन सेल, जहां पर आपको मिल रहा है सभी सुपर कोचिंग पर अप टू 90% ऑफ एंड 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो अगर आप ssc, banking, teaching, UGC NET, CSIR NET, EPFO, railway, defence, AG, GATE, state PSC और यूपीएससी जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अभी इस ऑफर का लाभ उठाइए, क्योंकि ये ऑफर सिर्फ 27 से 30 जून तक वैलिड है।
हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं फिर से एक बार gk और gs पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे इंपॉर्टेंट सवाल जो आपके लिए SSC CGL point of view से बहुत ही ज्यादा होते हैं महत्वपूर्ण। लेकिन स्टार्ट करने से पहले सभी लोगों को भर भर के यहाँ पे गुड आफ्टरनून। तो जल्दी जल्दी से सभी लोग क्या करेंगे, एक बार फटाफट से शेयर कर देंगे सो that कि सभी लोग यहाँ पर जुड़ सकें और हम इसको स्टार्ट कर सकें। तो यस, सभी लोगों को गुड आफ्टरनून। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं और शुरुआत करेंगे हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ। तो आज का मोटिवेशनल कोट है दोस्तों, today is your opportunity to build tomorrow what you want, right. आपको जो भी चाहिए है कल आपको, तो वो आज आपको मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। मान लीजिए आपको ssc की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए आज मेहनत करनी पड़ेगी, डिफेंस एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो उसके लिए आज मेहनत करनी पड़ेगी, आपको फ्रेमवर्क बनाना पड़ेगा, अपना तरीका बदलना पड़ेगा, आपको डेस्टिनी नहीं बदलनी है, आपको वे आप बदल सकते हो बट डेस्टिनी जरूर पूरा करना है। इसलिए हम लोग यहां पर मिलते हैं मंडे टू फ्राइडे दोपहर को 2 से 3 बजे, जहां पर हम लोग करते हैं gk gs के क्वेश्चन फॉर दोस्तों ssc cgl। तो आप मेरे साथ यहाँ पर डेली जुड़ सकते हो। जो लोग को पता है वो तो ठीक है जुड़ रहे हैं, जो नहीं पता है उनको भी आप बता के यहाँ पे बुला सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसकी शुरुआत करेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। आ, सभी लोग फटाफट से यस टाइप करिए अगर मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है। और भाई साहब पूछ रहे हैं आर यू गाइस रेडी, अगर रेडी है तो हम लोग बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। फटाफट से एक बार यस टाइप करेंगे और हम लोग बढ़ेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। तो यस यस आ चुका है और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे पूछ रहा है which of the following characteristic is not not possessed by the boreal forest, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बोरियल जंगलों के पास नहीं है? क्या वो cold region with high rainfall, soil are mineral efficient, evergreen plant species या लो प्रोडक्टिविटी? क्या होगा करेक्ट आंसर? यहां पे कह रहे सर डी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहां पे पूछ रहा है not possessed बोल रहा है, ठीक है, कौन सा नहीं है, तो करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देखिए सॉइल आर मिनरल एफिशिएंट ये गलत हो जाएगा, क्यों? क्योंकि इसमें दोस्तों एफिशिएंट नहीं डेफिशिएंट होता है। क्या होता है? डेफिशिएंट होता है, मतलब कमी होती है, ठीक है, प्रचुर मात्रा में नहीं होता है, कमी होती है इसमें, क्योंकि आपको ये कहां पर मिल रहा है? ठंडे रीजन में। ये स्टेटमेंट करेक्ट है।
एवरग्रीन प्लांट स्पीसीज, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पे आपको बड़े बड़े प्लांट देखिए, कोनिकल जो प्लांट होते हैं ना, जैसे पाइंस हो गए, कोनिकल प्लांट आप लोगों ने देखा होगा, कुछ इस प्रकार के प्लांट्स होते हैं बड़े बड़े से, ठीक है, ये आपको देखने को मिलते हैं यहाँ पर। लेकिन मिनरल्स एफिशिएंट वहां के जो है दोस्तों, ये एक्चुअली बर्फ में होता है ना, किसमें होता है ये? ये दोस्तों आपको मिलेगा यहाँ पे स्नो में, किसमें? स्नो में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, आप रशिया में देख पाओगे, रशिया में, ठीक है। फिर साइबेरियन वाला जो रीजन है, साइबेरियन रीजन में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इंडिया में भी आपको जम्मू कश्मीर जो है वहां पर देखने को मिलेगा, तो आपको ये याद रखना है। इसी फॉरेस्ट को हम लोग ताइगा फॉरेस्ट भी कहते हैं, बोरियल फॉरेस्ट को हम लोग ताइगा, कौन सा फॉरेस्ट कहते हैं? ताइगा फॉरेस्ट कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे, तो ऑप्शन नंबर बी जो है ये गलत है, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे, चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Mica mainly occur in which state of India? जो माइका होता है वो भारत में किन राज्यों में पाया जाता है? झारखंड में, आंध्र प्रदेश में, बिहार में। माइका मुख्य रूप से भारत में किस राज्य में पाया जाता है? Jharkhand, Andhra Pradesh, Bihar. Only one, only three, one, two and three या फिर वन टू थ्री। यहां पे कह रहे सर ऑल होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर झारखंड होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं? जितने लोग ऑल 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 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? यहाँ पे हो जाएगा ऑल। देखिए भारत में सबसे ज्यादा माइका जो है वो आपको कहां पर देखने को मिलता है? आंध्र प्रदेश में। कहां पे? आंध्र प्रदेश में। अब दोस्तों माइका यहां पर है, ससुराल बताइए, ठीक है, हंसी मजाक की बात है, लेकिन सबसे ज्यादा जो है आंध्र प्रदेश में आपको माइका देखने को मिलेगा। उसके बाद किस राज्य में देखने को मिलेगा? राजस्थान में। कहां पे देखने को मिलेगा? राजस्थान में। उसके बाद कहां पर देखने को मिलेगा? उड़ीसा में। कहां पे? उड़ीसा में। फिर उसके बाद कहां पर देखने को मिलेगा? बिहार में देखने को मिलेगा, महाराष्ट्र, बिहार, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है। उसके बाद महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र, फिर उसके बाद बिहार, ठीक है। कितना प्रतिशत है अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपको 21% मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे 20% मिलेगा। तो आपको ये याद रखना है। अगर इंडिया में पूछा जाएगा नंबर वन कौन सा जो है राज्य है जहां पर माइका सबसे ज्यादा पाया जाता है, तो वो है आंध्र प्रदेश। अब देखिए आंध्र प्रदेश की बात आई है तो आंध्र प्रदेश के बारे में थोड़ा सा स्टैटिक gk जान लेते हैं। तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है, फटाफट से सभी लोग बताइएगा। अमरावती मत कहिएगा, अमरावती गलत हो जाएगा, तो विशाखापट्टनम कह देंगे। क्या कहेंगे? विशाखापट्टनम कहेंगे, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ के सीएम मतलब मुख्यमंत्री कौन है, जल्दी से सभी लोग बताइए यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है। क्या वो वाई एस जगन मोहन रेड्डी है? क्या वाई एस जगन मोहन रेड्डी? और मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये सबसे रईस जो है मुख्यमंत्री हैं। अभी आपको याद होगा लेटेस्ट रिपोर्ट आई थी, उनतीस मुख्यमंत्री, तीस मुख्यमंत्री, नॉट उनतीस, तीस मुख्यमंत्री में सबसे ज्यादा जो है रिचेस्ट ये हैं, ठीक है, 510 करोड़ प्रॉपर्टी के साथ, ठीक है। गवर्नर की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ के गवर्नर जो हाल ही में बने थे राज्यपाल, वो कौन बने थे? एस अब्दुल नाजीर। कौन बने थे?
एस अब्दुल नाजीर बने थे, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े। अच्छा, एक सवाल और पूछा जाता है कि भैया आपको पूछा जाएगा कि बताइए कोलेरू लेक कहां पे देखने को मिलेगा, या फिर आपसे पूछेंगे कि पुलिकट लेक, पुलिकट लेक कहां पर देखने को मिलेगा, तो आपको ध्यान रखना है आंध्र प्रदेश में देखने को मिलता है, ठीक है। आंध्र प्रदेश का न्यू ईयर किसे कहते हैं, नव वर्ष किसे कहते हैं, किस त्योहार को नव वर्ष कहा जाता है, तो आप कहेंगे उगादी। क्या कहेंगे? उगादी कहेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे पूछ रहे हैं the phenomenon of restriction of vibration of wave to just one direction is called, ठीक है। एक तरंग के सिर्फ एक दिशा में कंपन के प्रतिबंध की घटना को डैश कहा जाता है। क्या कहते हैं? Interference of light, reflection of light, diffraction of light या फिर पोलराइजेशन ऑफ लाइट। क्या कहेंगे यहां पे? यहां पे कुछ लोग कह रहे हैं सर ए होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं सर डी होना चाहिए पोलराइज। देखिए सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि अनपोलराइज्ड होता क्या है। तो मैं आपको बता दूं, ये देखिए ये है ग्राफ, ठीक है, ये ग्राफ है, ठीक है। यहां पर एक लाइट वेव जो है वो इस प्रकार से जा रही है, ठीक है, ये इस प्रकार से जा रही है, और दूसरी लाइट वेव जो है वो कुछ इस प्रकार से जा रही है, ठीक है। दोनों एक दूसरे क्या है, परपेंडिकुलर है। एक इस वेव में इस फॉर्म में जा रही है, दूसरी इस फॉर्म में जा रही है, ठीक है, समझ गए। ये अनपोलराइज्ड है, ये क्या है, अनपोलराइज्ड है, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन हमें क्या कह रहा है, हमें कह रहा है कि वाइब्रेशन जो है वो वन डायरेक्शन में होना चाहिए, मतलब ये दोनों की दोनों वेव जो है वो क्या हो जाएंगी, एक दूसरे के, जस्ट अ मिनट, एक दूसरे के क्या करेंगी, ओवरलैप कर जाएंगी, ठीक है। ये है एक वेव, ठीक है, दूसरी वेव भी क्या हो जाएगी, इस पे ओवरलैप कर जाएगी, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, पोलराइज हो गया है, जहां पर एम्पलीट्यूड और फ्रीक्वेंसी सेम हो जाती है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए, तो यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, पोलराइज हो जाएगा, क्योंकि वन डायरेक्शन की बात कर रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। द फेनोम, ये तो हो चुका पोलराइजेशन ऑफ लाइट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है who wrote the famous book Indica, ठीक है। यहां पे प्रसिद्ध पुस्तक जो इंडिका है वो किसने लिखी है, क्या वो अबुल फजल ने लिखी है, इब्न बतूता ने लिखी है, मेगस्थीन ने या फिर तैमूर ने लिखी है? मेगस्थीनीज, मेगस्थीनीज बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे, Megasthenes is the correct answer. अब सवाल ये पूछा जाएगा कि मेगस्थीनीज किसके दरबार में था, तो मेगस्थीनीज एक्चुअली सेल्यूकस के दरबार में था। किसके? सेल्यूकस के दरबार में था, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन, लेकिन 305 बीसी में, कब? 305 बिफोर क्राइस्ट में एक वॉर हुई थी जिसको कहा जाता है मौर्यन सेल्यूकस वॉर। क्या कहते हैं? मौर्यन सेल्यूकस वॉर कहते हैं, जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस के बीच में लड़ाई हुई और जीता कौन? जीता चंद्रगुप्त मौर्य, और उनको दहेज में डाउरी के फॉर्म में क्या मिले? मेगस्थनीज मिले। तो मेगस्थनीज दरबारी कवि हो जाएंगे किसके? वो हो जाएंगे चंद्रगुप्त मौर्य के, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है।
अब देखिए अबुल फजल जो थे इन्होंने भी एक किताब लिखी थी जिसका नाम था अकबरनामा। क्या था? अकबरनामा। ये याद रखिएगा, अकबर के ऊपर लिखी गई थी अकबरनामा। किस लैंग्वेज में लिखी गई थी? तो पर्शियन लैंग्वेज में लिखी गई थी। किसमें? पर्शियन भाषा में लिखी गई थी। कितने वॉल्यूम थे इसके? तो ये कई बार सवाल पूछा जा चुका है ssc cgl में। तो तीन वॉल्यूम थे। कितने वॉल्यूम थे? तो तीन वॉल्यूम में लिखी गई है। इब्न बतूता, इब्न बतूता किसके समय में आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय में आया था। मोहम्मद बिन तुगलक के समय में आया था। किस वर्ष में आया था? तो तेरह सौ तैंतीस, तेरह सौ तैंतीस एडी में आया था। यह भी याद रखना है। कहां से आया था? तो मोरक्को से आया था। कहां से आया था? मोरक्को से आया था, याद रखेंगे। ठीक है, तो कुछ ये स्टैटिक फैक्ट है जो आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल, आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, ये डेली क्लास होती है, मंडे टू फ्राइडे होती है, दोपहर को दो से तीन बजे। अगर आप तैयारी कर रहे हैं ssc cgl की तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, और अगर आप कर रहे हैं other SSC exam, CGL, CHSL, CPO, MD, यहाँ पे अगर हम बात करें जीडी या फिर दिल्ली पुलिस, तो आप जुड़ सकते हैं सुपर कोचिंग पे, जहां पे अभी testbook लेकर आया है end of the season sale, जो कि सत्ताईस से तीस जून तक चलने वाली है और आज है उनतीस जून। अब तक अगर आपने इसका फायदा नहीं उठाया तो आप इसका फायदा उठा सकते हैं, जहां पर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मतलब नाइंटी परसेंट तक का डिस्काउंट और साथ में एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिल रही है। सारे ssc का दोस्तों कंटेंट आपको एक कोर्स में मिल जाएगा। SSC CGL and all SSC exam में दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे का कोर्स आपको चार सौ चौवन रुपए में मिल जाएगा। सिर्फ आपको करना क्या है, कूपन कोड अप्लाई करना है, गौरव एम। क्या करना है? G A U R A V M. ठीक है, जैसे आप इसको अप्लाई करोगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और आप अपनी तैयारी भी कर पाओगे। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which of the following process can be classified as physical weathering? ठीक है, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया को भौतिक अपक्ष के रूप में जो है यहाँ पे वर्गीकृत किया जा सकता है? Alternate wetting and drying of the rock, pressure release of rock, breakdown of rock by acidic water, more than one of the above option is correct. क्या होगा करेक्ट आंसर? यहां पर कह रहे हैं सर डी ऑप्शन होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे यहां पे करेक्ट आंसर? चलिए जितने लोग यहाँ पे डी ऑप्शन डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, यहाँ पे more than one option is correct. देखिए alternate wetting and drying of the जो रॉक है वो भी फिजिकल है, एक बार गीला हो रहा है एक बार सूखा हो जा रहा है। ठीक है, प्रेशर रिलीज ऑफ रॉक ये भी क्या है, फिजिकल है, प्रेशर जो है रिलीज कर रहा है। तीसरा भी breakdown of rock by acidic water. कोई दोस्तों यहाँ पे क्या हो रहा है कि अगर रॉक है वो ब्रेकडाउन हो जा रहा है एसिडिक वाटर की वजह से, तो यहां पर ये केमिकल रिएक्शन हो रहा है, तो ये नहीं होगा, लेकिन ये दोनों तो होंगे, तो more than one option is correct. ठीक है, चले आगे। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Name the very very first known swimming dinosaur whose fossil has been discovered by scientist recently. ठीक है, सबसे पहला ज्ञात तैराक डायनासोर का नाम बताइए जिसका जीवाश्म हाल ही में वैज्ञानिकों ने खोजा था। क्या वो एरिस्टो, एरिस्टोसेरस पाया गया था, स्पाइनोसेरस का, या फिर कॉम, कॉम्सोसोचस, या फिर यहाँ पे जेनोसोरस का क्या होगा? स्पाइनो कह रहे हैं कुछ लोग, ऑप्शन नंबर डी कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? स्पाइनो। जितने लोग स्पाइनो कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा दोस्तों, अगर आज आप मेरे साथ करंट अफेयर पे जुड़े थे तो अभी एक ना फ्लाइंग स्पाइडर की खोज की गई है, ठीक है, फ्लाइंग स्पाइडर की खोज की गई है। ये कहाँ पे पाया गया है? ये पाया गया है गोरेगांव। कहाँ पे? गोरेगांव में, ठीक है, कहाँ पे? गोरेगांव। और गोरेगांव कहाँ पर है? मुंबई में है, ठीक है। तो इसका नाम क्या रखा गया है आप मुझे होमवर्क में बताइएगा, homework number one comment box में बताइएगा आफ्टर द क्लास. ये आज का करंट अफेयर का क्वेश्चन है, अगर आप जुड़ते हैं डेली तो आप यहाँ पर आसानी से आंसर कर सकते हैं, है ना। कई लोग यहाँ पर ना आंसर भी कर रहे हैं, बट ये आपको होमवर्क है, ठीक है, ये आपको बताना है। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाएगा बताइए डायनासोर फॉसिल नेशनल पार्क कहां पर है, क्या डायनासोर फॉसिल नेशनल पार्क कहां पर है, तो क्या आप मुझे बता पाएंगे? जल्दी जल्दी से बताइए फॉसिल नेशनल पार्क आपको कहां पर देखने को मिलेगा। देखते हैं कितने लोग करेक्ट आंसर करते हैं। डायनासोर फॉसिल नेशनल पार्क कहां पर है? वेरी गुड, एमपी, एमपी जितने लोग मध्य प्रदेश कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलें, चलिए अगला सवाल। अगला क्वेश्चन है which of the following was the capital of Avanti kingdom. निम्नलिखित में से कौन अवंती जो है साम्राज्य की राजधानी थी? क्या ये अयोध्या थी, कौशाम्बी, पाटलिपुत्र या फिर उज्जैनी? क्या थी दोस्तों? यहां पे कौशाम्बी कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? चले दोस्तों, जितने लोग कौशाम्बी कह रहे हैं उनका गलत होगा, जितने लोग ऑप्शन नंबर डी कह रहे हैं उज्जैनी, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए उज्जैन का दूसरा नाम भी अवंती था, ठीक है, अवंती, ठीक है, तो आप यहां से आप आंसर कर सकते थे। उज्जैन अगर मैं बात करता हूं, उज्जैन प्रेजेंट में कहां पर है? प्रेजेंट लोकेशन मध्य प्रदेश में है, ठीक है, मध्य प्रदेश में है उज्जैन, ये आपको ध्यान रखना है। उज्जैन में क्या दोस्तों अगर हम बात करें तो क्या यहाँ पे कुंभ मेला लगता है क्या? जल्दी से बताइए, क्या उज्जैन में कुंभ मेला लगता है क्या? अगर लगता है तो ये कौन सी नदी के किनारे है? तो ये क्या ये शिप्रा नदी के किनारे है? इफ यस तो बताइए फटाफट से। तो यस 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 कह रहे हैं। अच्छा, अगर मैं बात करता हूं, ये तो हमने उज्जैन के बारे में देख लिया। अवंती किंगडम कब था? तो आपको याद होगा ये है कौन सा दोस्तों, जल्दी से बताइए कितने महाजनपद थे? 16 महाजनपद। कितने महाजनपद थे? महाजनपद, तो आपको ध्यान रखना है 16 महाजनपद थे, जिनमें से एक महाजनपद क्या था? अवंती था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। सबसे बड़ा, सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन सा था? तो वो था मगध, ठीक है, मगध। और मगध इंपॉर्टेंट क्यों था? क्योंकि मगध ने ही सबसे पहले जो है युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया था। किसका इस्तेमाल किया था? हाथियों का, एलिफेंट का। कभी आपसे पूछा जाए कि सबसे पहले हाथियों का इस्तेमाल जो है युद्ध में किसने किया, तो मगध डायनेस्टी ने किया था, ये याद रखेंगे। आपसे एक पूछा जाता है ऐसा कौन सा महाजनपद था जो दक्षिण भारत में था, साउथ इंडिया में था, तो वो था अस्माका। क्या था? अस्माका, या इसी को कहते हैं असाका। क्या कहते हैं? असाका। या फिर पूछने का तरीका क्वेश्चन अलग कर देंगे, बोलेंगे कौन सी महाजनपद थी जो नर्मदा नदी और गोदावरी नदी के बीच में था, तो आप कहोगे कि नर्मदा और गोदावरी के बीच में अस्माका था, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए अगले सवाल पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, pink revolution, pink revolution is associated with which of the following. गुलाबी क्रांति जो थी ये किससे संबंधित थी? टोमेटो, ऑनियन, जूट या फिर फर्टिलाइजर? फटाफट से बताइए। यहां पे कह रहे सर ऑनियन होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा? जितने लोग ऑनियन ऑनियन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चले आगे, बहुत बढ़िया, यहां पे क्या हो जाएगा? ऑनियन हो जाएगा करेक्ट आंसर। अच्छा, अब आपसे पूछा जाता है फादर ऑफ पिंक रेवोल्यूशन, क्या पूछा जाता है? फादर ऑफ पिंक रेवोल्यूशन पूछा जाता है। तो पिंक रेवोल्यूशन के जो है जनक किसे कहा जाता है? दुर्गेश पटेल जी को। किसको कहा जाता है? दुर्गेश पटेल। नाम याद रखिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में। दुर्गेश पटेल जी को गुलाबी क्रांति का जनक कहा जाता है। अब इसके अलावा देखिए ब्लैक रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड था ये पूछा जाता है। मैं यहाँ पर रेवोल्यूशन लिख देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे किससे संबंधित था वो लिख लेते हैं। तो ये पेट्रोलियम से, किससे हो जाएगा? पेट्रोलियम से संबंधित था, ये आपसे पूछा जाता है। आपसे पूछा जाएगा ग्रीन रेवोल्यूशन किससे संबंधित था, तो ग्रीन रेवोल्यूशन आपको याद रखना है वीट से संबंधित था। व्हाइट रेवोल्यूशन किससे संबंधित था, तो व्हाइट रेवोल्यूशन आप कहेंगे मिल्क से संबंधित था, ठीक है। ब्लू रेवोल्यूशन किससे संबंधित था, तो ब्लू रेवोल्यूशन आप कहेंगे फिश से संबंधित था, किससे? फिश से, ठीक है। फिर आपसे कहेंगे राउंड रेवोल्यूशन, राउंड रेवोल्यूशन किससे था, तो ये था पोटैटो से, किससे था? पोटैटो से था। इस तरीके से आपसे सवाल पूछे जाते हैं एग्जाम में। अब आपसे पूछा जाता है कि फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन किसे कहा जाता है, तो ग्रीन रेवोल्यूशन के पितामह भारत में कौन कहलाते हैं, तो एम एस स्वामीनाथन जी कहलाते हैं। कौन? एम एस स्वामीनाथन जी कहलाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, व्हाइट रेवोल्यूशन के पितामह कौन कहलाते हैं, तो वर्गीस कुरियन कहलाते हैं। कौन? वर्गीस कुरियन, ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है। ग्रीन रेवोल्यूशन की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी, कि 1966 में। व्हाइट रेवोल्यूशन की शुरुआत कब हुई थी? 1970 में हुई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। 300 लोग लाइव हैं, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Which of the following is not is not a criteria to become a president of India? निम्नलिखित में से कौन भारत का राष्ट्रपति बनने का जो है मापदंड नहीं है? ठीक है, he she must be a citizen of India, he she must have completed 35 years of age, he she must be qualified for election as a member of Lok Sabha, और he she must be a member of either house of the parliament. जल्दी से बताइए। डी ऑप्शन, डी ऑप्शन, तो यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। जरूरी नहीं है कि दोस्तों वो किसी ना किसी जो है यहां पे हाउस का मेंबर हो, ये दोस्तों नहीं होगी एलिजिबिलिटी। अब देखिए प्रेसिडेंट की अगर मैं बात करता हूं, किसकी, राष्ट्रपति की अगर मैं बात करता हूं, तो भारत मतलब देश का एक राष्ट्रपति होना चाहिए, ये किस अनुच्छेद में डिफाइन है? तो ये आर्टिकल 52 में, ठीक है, आर्टिकल 52 में डिफाइन है, ये याद रखिएगा। 54 में क्या डिफाइन है? इनका इलेक्शन डिफाइन है, ठीक है, इलेक्शन। 55 में क्या डिफाइन है कि इनका इलेक्शन किस तरीके से होगा, मतलब प्रोसीजर और मैनर ऑफ इलेक्शन, क्या प्रोसीजर और मैनर ऑफ इलेक्शन दिया गया है। छप्पन में अगर आपसे पूछेगा तो इनके टेन्योर के बारे में कहा गया है, टेन्योर, ठीक है। संतावन में क्या कहा गया है कि अगर री इलेक्शन करना है, क्या करना है, री इलेक्शन करना है, तो आपको क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो इसमें दी गई है। अंठावन में पहली बार आप चुनाव लड़ रहे हैं तो क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो इसमें डिफाइन किया गया है, ठीक है। साठ में क्या दिया गया है कि आप साठ में शपथ, शपथ के बारे में दिया गया है। इकसठ में क्या दिया गया है, इंपीचमेंट, इंपीचमेंट किसको हम लोग कहते हैं, महाभियोग कहते हैं, ठीक है, इंपीचमेंट। देखिए राष्ट्रपति के पास ना एक पावर होती है, वो क्षमादान की शक्ति हम उसको कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं पार्डनिंग पावर। क्या कहते हैं, पार्डनिंग पावर कहते हैं। और ये किस में है, तो आर्टिकल बहत्तर में है। इनके पास एक और पावर होती है जो कि ऑर्डिनेंस जारी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, ऑर्डिनेंस। तो ऑर्डिनेंस अगर आपसे पूछा जाएगा कि यहाँ पे ऑर्डिनेंस किस आर्टिकल के तहत जारी किया जाता है, तो आर्टिकल 123 के तहत किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। इनके पास एक और पावर होती है जिसमें ये क्या कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जजेस से सजेशंस ले सकते हैं, ठीक है, सजेशंस, ठीक है, ये आपको याद रखना है, सजेशन या फिर मैं कहूं एडवाइस ले सकते हैं, किससे, जजेस से। ये किस आर्टिकल के तहत, आर्टिकल 143 के तहत, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है प्रेसिडेंट के बारे में, ये याद रखेंगे। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछ रहे हैं कि which of the following is an acute viral disease of animal which is spread in humans by the bite of infected animal. देखिए जो एनिमल्स होते हैं वो अगर काट लें तो इनमें से कौन सी बीमारियां हो सकती हैं? हीमोफीलिया हो सकती है, कैंसर हो सकता है, रेबीज हो सकता है या मम्स हो सकता है। बी सी डी ए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? यहां पे कह रहे सर सी होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे? ठीक है, जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन, अच्छा यहाँ पे सी कह रहे हैं, यहाँ पे ऑप्शन, लेकिन क्या होगा, ऑप्शन टू करेक्ट आंसर होगा। जो लोग ऑप्शन नंबर टू कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे, बहुत ही बढ़िया, यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। क्या हो गया भाई, कुछ गलत, अच्छा यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, ठीक है। एक बार हिंदी में दे दिया, एक बार इंग्लिश में दे दिया, क्या बात है, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, which is यहाँ पे रेबीज, ठीक है। सी, बी में क्या दिया गया है, सी, तो सी करेक्ट होगा, रेबीज। रेबीज में क्या होता है ना दोस्तों, मान लीजिए डॉग ने कट किया या रैट, रैट भी कट करेगा तो भी रेबीज होगा। वैसे तो रेबीज सभी के अंदर होता है, लेकिन सबसे ज्यादा जो है एनिमल्स में होता है, ठीक है। तो रेबीज की अगर मैं बात करता हूं, इसमें क्या हो जाता है दोस्तों, कौन सा फीलिया हो जाता है, जल्दी से मुझे बताइए। हाइड्रोफीलिया हो जाता है क्या, पानी से या हाइड्रोफोबिया, सॉरी हाइड्रोफोबिया, पानी से डर लगने लगता है, जिसकी वजह से क्या होता है, लोग पानी से दूर होते हैं और पानी से दूर तो आप रह नहीं सकते हैं, तो फिर धीरे धीरे उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है रेबीज में, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछ रहे हैं first generation of reforms were implemented between which among the following years in India. Bharat में निम्नलिखित में से किसके बीच पहली पीढ़ी के सुधार लागू किए गए थे? 1990 से पंचानवे, इक्यानवे से छियानवे, इक्यानवे से 2000 और बानवे से संतानवे। करेक्ट आंसर क्या होगा? इक्यानवे से छियानवे कह रहे हैं, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा इक्यानवे से 2000 करेक्ट आंसर होगा, याद रखिएगा। Option number C is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए, विच आर्टिकल, ठीक है, which article of the Indian constitution describe the provision related to the financial emergency. वित्त आपातकाल से रिलेटेड इनमें से कौन सा अनुच्छेद संबंधित है? C A B D, option आपको बताना है, यहां से आपको पता चल जाएगा, लेकिन ऑप्शन की आदत डालिए, ठीक है। 360, ठीक है, बहुत बढ़िया, जितने लोग 360 कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। अब देखिए हिंदी में भी आप देख सकते हैं, ठीक है, 360 किसमें है? सी में है, और यहाँ पे सी कहां पर है? तो ऑप्शन नंबर वन में है, तो ऑप्शन नंबर वन जो है करेक्ट आंसर होना चाहिए, आप देख सकते हैं। अब देखिए आपातकाल की मैं बात करता हूं, इमरजेंसी की अगर मैं बात करूं तो इमरजेंसी कहां से ली गई है? इमरजेंसी आपातकाल कहां से लिया गया है? तो ये क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया गया है, ये याद रखिएगा। इमरजेंसी, इमरजेंसी की अगर मैं बात करूं तो ये किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 352 में है, ठीक है, 356 में है, 360 में है और 365 में भी है। 365 देखते हैं क्या है, ठीक है। सबसे पहले तीन सौ बावन में क्या है? नेशनल इमरजेंसी, जिसको आप लोग कहते हो हिंदी में राष्ट्रीय आपातकाल। मैंने आपको बताया था तीन बार लगा है अब तक राष्ट्रीय आपातकाल। कब कब लगा है? उन्नीस सौ बासठ में जब इंडिया चाइना वॉर हुई थी, उन्नीस सौ इकहत्तर में इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ था, और उन्नीस सौ पचहत्तर में इंदिरा गांधी जी के द्वारा लगवाया गया था जब दोस्तों फखरुद्दीन अली अहमद जो थे राष्ट्रपति थे, ठीक है। उन्नीस, देखिए तीन सौ छप्पन में क्या दिया है? प्रेसिडेंट रूल, इसको आप लोग कहते हैं हिंदी में राष्ट्रपति शासन, ठीक है, प्रेसिडेंट रूल। सबसे पहली बार जो है राष्ट्रपति शासन किस राज्य पे लगा था? तो पंजाब में लगा था। किस पे लगा था? पंजाब राज्य में लगा था। कब लगा था? उन्नीस में ये सवाल सीजीएल का है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। 360 में क्या है, इसको हम लोग कहते हैं फाइनेंशियल इमरजेंसी, जो अभी आप लोगों ने आंसर किया है, इसको हम लोग हिंदी में कहते हैं वित्तीय आपातकाल। अब तक भारत पे एक बार भी वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है, ये याद रखिएगा। सर 365 क्या है, तो 365 कुछ नहीं है दोस्तों, यहां पर अगर किसी राज्य के गवर्नर जो हैं सक्षम नहीं होते हैं कंट्रोल करने में, तो वो प्रेसिडेंट से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप संभाल लीजिए, राष्ट्रपति शासन लगा लीजिए, ठीक है। तो यहां पर ये आपको याद रखना है। चले आगे की तरफ, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, Which among the following works against to concentration gradient during transportation? निम्नलिखित में से कौन परिवहन के दौरान एक एकाग्रता ढाल के खिलाफ काम करता है? लाइसोसोम, वैक्यूल, माइटोकॉन्ड्रिया और राइबोसोम। क्या होगा यहां पे करेक्ट आंसर, जल्दी से बताइए। ठीक है, यहां पे कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, ए ऑप्शन। बाकी लोग क्या कहते हैं यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए जितने लोग यहां पर ए कह रहे हैं उनका यहां पे गलत आंसर होगा। यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा? वैक्यूल हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। क्या हो जाएगा? वैक्यूल करेक्ट आंसर हो जाएगा। वैक्यूल का काम क्या होता है? वैक्यूल का काम होता है स्टोरेज का। किसका काम होता है? स्टोरेज का काम होता है, ठीक है। फूड और जो वाटर है वो इसको स्टोर करता है। लाइसोसोम, लाइसोसोम को हम लोग क्या कहते हैं? सुसाइडल बैग कहते हैं। सवाल उठता है सर इसको सुसाइडल बैग क्यों कहते हैं? तो दोस्तों जब भी यहाँ पे कोई पार्ट जो है न्यूक्लियस का वर्क नहीं कर रहा होता है तो उसको ये क्या करता है? नष्ट कर देता है, ठीक है। और दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि चोट लग जाती है तो सेल वहां का खत्म हो जाता है, तो लाइसोसोम फटने की वजह से, ठीक है, तो ये अपने आप को खुद को खत्म करके बाकी लोगों को खत्म कर देता है, इसलिए इसको सुसाइडल बैग कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell कहते हैं। क्या कहते हैं? Power house of the cell, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ये क्या करता है? पावर, ऊर्जा जनरेट करता है। और कितनी एटीपी जनरेट करने पे दोस्तों पावर जनरेट होती है? तो इसको हम लोग क्या 38 एटीपी जनरेट करता है। क्या एटीपी क्या है? एडोसिनिन ट्राइफॉस्फेट, अच्छे से करिएगा, ठीक है, एडोसिनिन ट्राइफॉस्फेट। राइबोसोम को हम लोग क्या कहते हैं? प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं। और प्रोटीन फैक्ट्री क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पे प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है। चले आगे, ये याद रखिएगा। सेल की खोज, सेल की खोज किसने की थी? तो किसने की थी जल्दी से बताइए। रॉबर्ट किसने की थी? ब्राउन ने की थी या हुक में? 1665 में। सभी लोग फटाफट से कमेंट करें। लेकिन इन्होंने डेड सेल की खोज की थी। किसकी? डेड सेल की खोज की थी, ये आपको ध्यान रखना है ये, ठीक है। चले आगे बढ़े, बहुत ही बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे पूछ रहे हैं Ibn Battuta who visited India in the fourteenth century is from dash, ठीक है, 14वीं शताब्दी में भारत का दौरा करने वाले जो हैं इब्न बतूता किस देश से थे? मोरक्को, इजिप्ट, इंडोनेशिया और टर्की। फटाफट से बताएंगे।
यहां पे क्या सर होना चाहिए, ठीक है ए ए ए, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे A option, Morocco is the correct answer, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए दोस्तों फोर्टीन्थ सेंचुरी क्यों कहा गया, क्योंकि ये तेरह सौ तैंतीस एडी में आया था, ठीक है, तेरह सौ तैंतीस। जैसे अभी क्या चल रहा है 2023, लेकिन हम कहते क्या हैं इक्कीसवीं सेंचुरी चल रही है, मतलब आगे वाला कहते हैं, तो तेरह हजार तैंतीस है तो हम लोग क्या कहेंगे चौदहवीं सेंचुरी, राइट। ये आपको याद रखना है। किसके समय में आया था? मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक को क्या कहा जाता था? पागल राजा, ठीक है, मतलब इसको वाइस फूल कहते थे, चतुर्मूर्ख कहते थे, ये भी याद रखिएगा। और यही व्यक्ति था जिसने कैपिटल चेंज की थी, ठीक है, कैपिटल चेंज की थी कहां से? इसने चेंज की थी दिल्ली से देवगिरी। क्या? देवगिरी। कंफ्यूज मत होइएगा, देवगिरी को ही दौलताबाद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दौलताबाद, जो कि आपको कहां पर मिलेगा? महाराष्ट्र में, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, इजिप्ट की अगर हम बात करें दोस्तों, इजिप्ट हमारे यहाँ न्यूज में था। क्यों न्यूज में था? क्योंकि यहाँ के प्रेसिडेंट आपको याद होगा इस बार छब्बीस जनवरी में आए थे, ठीक है, गेस्ट के रूप में कौन आए थे? प्रेसिडेंट आए थे, आपको याद है, करंट अफेयर का हो जाएगा ये, ठीक है, छब्बीस जनवरी को दो हजार तेईस में, ठीक है, कौन आए थे प्रेसिडेंट, जिनका नाम क्या है? अब्दुल फतेह अल सीसी। क्या नाम है? अब्दुल फतेह अल सीसी नाम है, ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। 300 दोस्तों 15 लोग लाइव हैं, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए 400 की तरफ लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। The monometer, monometer of polythene, sorry monomer of polythene is. देखिए पॉलीथीन का मोनोमर क्या होगा? मोनोमर होता है दोस्तों एक, ठीक है, मोनो मतलब वन, तो क्या इथीन होगा, इथाइन होगा, इथाइल अल्कोहल होगा या फिर इथेन होगा? कई बार आप लोग दोस्तों दुकान पे जाते हो और कहते हो पॉलीथीन दे दो, लेकिन पॉलीथीन का मोनोमर क्या है? यहां पे कह सर ए ए ए, तो दोस्तों जितने लोग ए कह रहे हैं ना उनका करेक्ट होगा। जब बहुत सारे आप इथीन को मिला दोगे ना, इथीन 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 इथीन, तब ये क्या बनेगा? ये बन जाएगा बहुत सारे, बहुत सारे मतलब पॉली, और क्या जोड़ के बन रहा है? इथीन, तो पॉली इथीन, ठीक है। अच्छा, आपसे कई बार पूछा जाता है एल्केन, ठीक है, एल्केन, एल्काइन और एल्कीन, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, ठीक है, ये पूछा जाता है एल्काइन, ठीक है, ये आपसे पूछा जाता है। इसका फॉर्मूला क्या है? C N H two N plus two, C N H two N और C N H two N minus two, ये याद रखिएगा। एन क्या है? नंबर ऑफ कार्बन, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Who was referred to as Mandleshwara और Nayak in the kingdom of Vijayanagar empire, ठीक है, विजयनगर साम्राज्य के राज्य में मंडलेश्वर या फिर नायक के रूप में किसे संदर्भित किया गया था? क्या ये prime minister, revenue officer, finance minister और गवर्नर, किसको कहा जाता था मंडलेश्वर? यहां पे कह रहे सर ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं यहां पे करेक्ट आंसर?
जितने लोग डी डी कह रहे हैं गवर्नर गवर्नर, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा? गवर्नर को कहा जाता था क्या? मंडलेश्वर या फिर नायक कहते थे। अच्छा, अब सवाल ये उठता है कि आपके ssc में क्या-क्या पूछा गया है। तो एक बार सवाल पूछा गया है विजयनगर की स्थापना कब हुई थी, तब आप कहोगे 1336 में हुई थी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। किस जो है नदी के किनारे हुई थी? तो तुंगभद्रा। ये तो दोस्तों दिसंबर 2022 में ही सवाल पूछा गया था, ठीक है, तुंगभद्रा, ठीक है, ये याद रखना। किसने इसकी खोज, मतलब किसने इसको दोस्तों स्थापित किया था? तो हरिहर और बुक्का। लेकिन हरिहर कौन? हरिहर प्रथम और बुक्का प्रथम ने किया था। सवाल ये पूछा गया था हरिहर और बुक्का जो है कौन सी डायनेस्टी को बिलोंग करते थे? तो ये संगम डायनेस्टी को बिलोंग करते थे। किसको? संगम डायनेस्टी। एक्चुअली दोस्तों विजयनगर जो है अंपायर में चार डायनेस्टी ने राज किया था। कितने? चार डायनेस्टी ने राज किया था। पहली डायनेस्टी थी संगम, और संगम डायनेस्टी के ही थे कौन? हरिहर और बुक्का प्रथम, ठीक है। उसके बाद कौन सी डायनेस्टी आई थी? सुलुव डायनेस्टी आई थी, ठीक है। उसके बाद कौन सी आई थी? तुलुव, ठीक है, तुलुव डायनेस्टी। और लास्ट में आई थी अरावेडु। कभी आपसे क्रोनोलॉजिकल क्रम क्रमशानुसार पूछ लिए तो आप यहां पर आंसर कर पाएंगे संगम, सुलुव, तुलुव और अरावेडु। विजयनगर अंपायर की दोस्तों दुश्मनी एक से ही रहती थी और वो थी बहमनी किंगडम। कौन थी? बहमनी किंगडम के साथ दुश्मनी चलती थी, ये याद रखिएगा। बहमनी किंगडम इसको कब स्थापित किया गया था? बहमनी किंगडम को इसको स्थापित किया गया था 1347 में, 1347 में किया गया था। किसने किया था? तो यहां पे याद रखिएगा हसन गंगू ने। किसने? हसन गंगू ने स्थापित किया था, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलें। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर। हाँ, बहमन शाह भी कहते हैं, उन्हीं को ही बहमन शाह भी कहा जाता है, ठीक है। बहमन शाह हसन गंगू उनको पूरा नाम था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Which among the following has the lowest global warming potential for 100 year time scale? ठीक है, निम्नलिखित में से किसमें 100 साल के समय में के लिए सबसे कम ग्लोबल वार्मिंग जो है क्षमता है? CO2 में है, CH4 में है, N2O में है या फिर SF6 में है? CH4 कह रहे हैं कुछ लोग, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा दोस्तों CO2। CH4 में ज्यादा होता है, ठीक है, लेकिन CH4 मात्रा में कम अवेलेबल है एनवायरनमेंट में, जबकि CO2 ज्यादा है। लेकिन CO2 का जो है दोस्तों बहुत लंबे समय तक क्या रहता है, ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल, मतलब बहुत समय, लंबे समय तक इफेक्ट रहेगा, ये आपको याद रखना है। देखिए क्या होता है ग्लोबल जो है दोस्तों, आप देखोगे बहुत सारे ऐसे हैं, गैसेस हैं जो हमारे एनवायरनमेंट को क्या कर रहे हैं दोस्तों, इफेक्ट डालते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, ग्रीन हाउस गैस, ठीक है, क्या कहते हैं, green house gas. Green house gas को कम करने के लिए क्या लाया गया था, क्योटो प्रोटोकॉल लाया गया था। क्या लाया गया था, क्योटो प्रोटोकॉल लाया गया था, सो that कि दोस्तों यहाँ पे क्या किया जाए, ग्लोबल वार्मिंग जो है उसको कम किया जा सके, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग कम किया जा सके। बट अभी आप लोगों ने करंट अफेयर में अगर मैं आपसे पूछता हूं ऐसा कौन सा कॉन्टिनेंट है, करंट अफेयर का है, ऐसा कौन सा कॉन्टिनेंट है जिसका एवरेज टेम्परेचर 2.5 डिग्री सेल्सियस बढ़ गया है, ठीक है, जल्दी से बताइए ऐसा कौन सा कॉन्टिनेंट है, नॉट कंट्री, कॉन्टिनेंट मैंने आपसे पूछा है।
वेरी गुड, विश्वजीत ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, राहुल ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, ठीक है। यूरोप जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है यूरोप। देखिए यूरोप का जो है दोस्तों एवरेज टेम्परेचर बहुत ही तेजी से बढ़ रहा है और कहा जा रहा है कि 2030 तक, 30 तक, ठीक है, वहां पर डेढ़ डिग्री सेल्सियस ओवरऑल जो टेम्परेचर है उसमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। मतलब अगर इतना ज्यादा टेम्परेचर बढ़ेगा तो फिर दोस्तों आगे चल के दिक्कत बहुत होने वाली है गर्मी के समय में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, Which of the following cities does not use the euro as its currency? आपसे पूछ रहे हैं यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा शहर यूरो को अपनी मुद्रा के रूप में उपयोग नहीं करता है? हेलेंस्की, एथेंस, लिस्बन और ओटावा। कौन नहीं करता है? यहां पे कह रहे सर ओटावा होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहेंगे? यहां पे करेक्ट आंसर, जितने लोग ओटावा ओटावा कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्या हो जाएगा? ओटावा, ठीक है। क्यों ओटावा करेक्ट होगा? देखिए ओटावा एक्चुअली कैपिटल है, किसकी कैपिटल है ये? कनाडा की कैपिटल है। और आपको पता है कनाडा किससे लगा हुआ? अमेरिका से लगा हुआ है। अमेरिका में क्या यूज होता है? डॉलर यूज होता है। तो यहां भी करेंसी क्या यूज होगी? डॉलर होगी। क्या होगी? डॉलर होगी। जबकि हेलेंसिकी किसकी कैपिटल है? फिनलैंड की कैपिटल है। किसकी कैपिटल है? फिनलैंड की है। एथेंस किसकी कैपिटल है? ग्रीस की कैपिटल है, ठीक है। लिस्बन किसकी कैपिटल है? पोर्तुगल की कैपिटल है, है ना। और ये सारे के सारे क्या हैं? यूरोपियन कंट्री हैं। तो यहाँ की जो करेंसी होगी वो कौन सी होगी? यूरो होगी। ये आपको ध्यान रखना है। ओके, चलें अगले क्वेश्चन पे। 340 लोग हैं, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए 400 की तरफ लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, which ruler of Bengal transferred capital from Murshidabad to यहां पे मुंगेर, ठीक है। बंगाल के किस शासक ने मुर्शिदाबाद से मुंगेर में राजधानी स्थानांतरित कर दी थी, ट्रांसफर कर दी थी? मीर जाफर, मुर्शिद कुली खान, मीर कासिम और सिराज उद्दौला। कौन होगा यहाँ पे? यहां पे कह रहे सर मुर्शिद कुली खान, ओके, बाकी लोग चले। तो दोस्तों जितने लोग मुर्शिद कुली खान करें उनका गलत हो जाएगा, जितने लोग मीर कासिम कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे, मीर कासिम यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे। और ये दोस्तों ये कब दोस्तों कैपिटल चेंज की गई थी? सत्रह सौ बासठ में, सत्रह सौ बासठ में। और मीर कासिम ने ही आपको याद होगा बैटल ऑफ बक्सर लड़ा था। क्या? बैटल ऑफ बक्सर, ठीक है। और बैटल ऑफ बक्सर कब लड़ा गया था? तो ये सत्रह सौ चौसठ में लड़ा गया था, ठीक है। किसने? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। और दोस्तों यहाँ पे किसके बीच में हुई थी लड़ाई? मीर कासिम, ये आपको ध्यान, यहाँ सॉरी मीर कासिम के बीच में हुई थी। अच्छा, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए बैटल ऑफ पलासी कब हुई थी? बैटल ऑफ पलासी जो है ये कब हुई थी? ये हुई थी सत्रह सौ सत्तावन में। किसके किसके बीच में हुआ था? तो ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और किसके बीच में हुआ था? ये हुआ था, अ, सिराजुद्दौला। किसके बीच में? सिराज उद्दौला के बीच में, जो कि नवाब थे। कहाँ के? नवाब ऑफ बंगाल थे, ये भी याद रखिएगा। इसमें किसने लीड किया था ब्रिटिश को? तो रॉबर्ट क्लाइव ने लीड किया था बैटल ऑफ पलासी में, ठीक है। किसने लीड किया था? रॉबर्ट क्लाइव ने। और बैटल ऑफ बक्सर में किसने लीड किया था? तो हेक्टर मुनरो ने किया था। क्या? जल्दी से बताइए, यस और नो। बढ़ते हैं, अगर यस है तो आगे बढ़ेंगे, नो है तो फिर आप बताएंगे।
यहाँ पे ठीक है, बहुत बढ़िया मिथिलेश, सुप्रभा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। Under the provision of Charter Act 1833 who became the first governor general of India? 1833 के चार्टर अधिनियम के प्रावधान के तहत भारत को पहला गवर्नर जनरल कौन बना? क्या Lord Dalhousie, captain Bush, Thomas Roe और लॉर्ड विलियम बेंटिक? क्या हो जाएगा? यहां पे कह रहे सर लॉर्ड विलियम बेंटिक होना चाहिए। ओके चलिए, जितने लोग यहाँ पे विलियम बेंटिक विलियम बेंटिक कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए सवाल क्या बनता है, फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल, ठीक है, बंगाल का पहला गवर्नर कौन था? तो रॉबर्ट क्लाइव था, ठीक है, रॉबर्ट क्लाइव था। पूछा जाएगा फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ क्या पूछा जाएगा? बंगाल, ठीक है, first governor general of Bengal वो कौन था? वॉरेन हास्टिंग था, ठीक है, कौन था? वॉरेन हास्टिंग था। फिर पूछा जाएगा first governor general of India, ठीक है, तो वो कौन था? विलियम बेंटिक था। कौन था? विलियम बेंटिक था, ठीक है, ये याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए फर्स्ट वाइसरॉय ऑफ इंडिया कौन था, तब आपका आंसर क्या होगा? सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। होमवर्क नंबर टू है, कमेंट बॉक्स में after the class first viceroy of India कौन था, ठीक है। यहाँ पे बहुत से लोगों ने आंसर भी कर दिया, लेकिन वो होमवर्क है आप लोगों के लिए, ठीक है। अगले सवाल बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Who was the first vice president of India? Simple सा क्वेश्चन है, भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? सरोजिनी नायडू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू और सर्वपल्ली राधाकृष्णन। वाइस प्रेसिडेंट पूछा गया है। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी, ओके। बाकी लोग चलिए, जितने लोग यहाँ पे सर्वपल्ली सर्वपल्ली कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्या हो जाएंगे, यहाँ पे सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी। अच्छा, अगर आपको याद होगा सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। किससे? भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ चौवन में। उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न की शुरुआत की गई थी और उसी वर्ष में इनको दिया गया था। सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी कहाँ, किस राज्य को बिलोंग करते थे? तो तमिलनाडु राज्य को। किसको? तमिलनाडु राज्य को बिलोंग करते थे। सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को याद रखते हुए हर साल क्या मनाया जाता है? यहाँ पे नेशनल टीचर्स डे मनाते हैं। क्या कहते हैं? नेशनल टीचर्स डे मनाते हैं। राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो पांच सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है। ये नेशनल इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इंटरनेशनल टीचर डे जो होता है या वर्ल्ड टीचर डे जो होता है वो पांच अक्टूबर को मनाया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। सरोजिनी नायडू दोस्तों पहली महिला थी, पहली महिला भारत की थी, फर्स्ट फीमेल, governor from India of any state. पहली महिला गवर्नर जो कि किसी भी राज्य से बनी थी वो यूपी राज्य से बनी थी गवर्नर, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। राजेंद्र प्रसाद जी की अगर हम बात करते हैं, he was the first president of India जो कि सबसे लंबे समय तक के लिए रहे थे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ये भी आपको नाम ध्यान रखना है। और जबकि जवाहरलाल नेहरू जी जो थे वो first prime minister of India बने थे, ये भी आप याद रखेंगे। चले अगले क्वेश्चन। अच्छा, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि पहली जो महिला जो है फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट कौन बनी, फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट कौन बनी थी, तो आपको याद रखना है प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। कौन? प्रतिभा देवी सिंह पाटिल बनी थी, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा first tribal women president of India, पहली ट्राइबल महिला जो कि दोस्तों प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बनी वो कौन है? द्रौपदी मुर्मू। अभी करंट में कौन है? द्रौपदी मुर्मू जी ही हैं, तो करेक्ट आंसर हो जाएंगे फिर द्रौपदी मुर्मू। वैसे तो सेकंड वुमेन है लेकिन फर्स्ट ट्राइबल वुमेन है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़े। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, यहां पे पूछ रहे हैं Ban Sagar dam is built on which river. Ban Sagar बांध जो है वो किस नदी पर है? क्या ये महानदी पर है, कृष्णा नदी पर है, सोन नदी पर है या फिर सारावती रिवर पे है? बाण सागर यहां पे कह रहे हैं सोन नदी होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? जितने लोग सोन नदी सोन नदी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? हो जाएगा करेक्ट आंसर आपका सोन नदी। अब सवाल क्या उठता है कि सोन नदी कहां से निकलती है? तो सोन नदी का उद्गम जो है ये अमरकंटक से है। कहां से है? अमरकंटक से है। अमरकंटक कहां पर मौजूद है? मध्य प्रदेश में है, ठीक है। सोन नदी किसकी सहायक नदी है? बहुत से लोग इसको यमुना नदी सोच रहे होते हैं, बट ये गंगा नदी की सहायक नदी है। किसकी है? गंगा नदी की सहायक नदी है, राइट। ये भी आपको याद रखना है। अब दोस्तों सोन, अब देखिए अमरकंटक से एक और नदी निकलती है, फेमस नदी, जिसका नाम है नर्मदा। क्या है? नर्मदा। ये फेमस क्यों है? पश्चिम में बहने वाली सबसे बड़ी नदी है जिसकी लंबाई है 1312 किलोमीटर। कितनी है? 1312 kilometre. Largest west flowing river, ठीक है, वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया था कि बताइए जो इडुक्की बांध है, कौन सा? यहाँ पे इडुक्की बांध, ये कौन से न, दोस्तों रिवर पे है? तो इडुक्की डैम जो है ये किस पे है? पेरियार रिवर पे है। पेरियार रिवर आपको कहां पर देखने को मिलेगी? केरला में, राइट। आपसे पूछा जा चुका है मेटूर बांध, मेटूर बांध जो है ये किस नदी पे है? तो फटाफट बताइए, ये कावेरी नदी पे है या फिर किसी और नदी पे है? आपसे पूछा जाता है नाग अर्जुना सागर बांध, कौन सा? नाग अर्जुना सागर बांध, ये किस पे है? तब आप कहेंगे कृष्णा नदी पे है। किस पे है? कृष्णा नदी पे है। सरदार सरोवर बांध, कौन सा? सरदार सरोवर बांध बहुत फेमस बांध है, सर, सरदार सरोवर बांध, ये किस नदी पे है? तो ये नर्मदा नदी पे है। भारत का सबसे लंबा बांध, लॉन्गेस्ट डैम जिसको हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं? लॉन्गेस्ट डैम कहते हैं, वो कौन सा है? हीराकुड बांध है, ठीक है। और हीराकुड बांध जो है ये किस नदी पे है? महानदी पर है, ये भी आपको ध्यान रखना है।
अगर वहीं पे आपसे पूछेगा हाईएस्ट डैम, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है, तब आप कहेंगे टेहरी डैम। कौन सा? टेहरी डैम कहेंगे। और ये किस नदी पे है? तो भागीरथी रिवर पे। किस पे है? भागीरथी रिवर पे है। आपसे पूछा क्या जाता है टेहरी रिवर की हाइट कितनी है, तो 260.5 मीटर, 260.5 मीटर इसकी हाइट है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब एक सवाल और आता है जो कि आता है लार्जेस्ट डैम, सबसे बड़ा बांध। देखिए लॉन्गेस्ट सबसे लंबा हो गया, हाईएस्ट सबसे ऊंचा हो गया, और दोस्तों यहाँ पे लार्जेस्ट है जो है वो है भाखड़ा नांगल। कौन सा है? भाखड़ा नांगल बांध है, ये याद रखिएगा, पूछा जाता है, ठीक है। अगले, अच्छा सबसे पुराना बांध, ओल्डेस्ट बांध अगर आपसे पूछा जाए तो मैं आपको हिंट देता हूं, थर्ड होमवर्क लिख लीजिए, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ओल्डेस्ट डैम जो है ये दोस्तों चोला डायनेस्टी के द्वारा बनाया गया था, चोल डायनेस्टी के द्वारा बनवाया गया था, और इसका नाम I guess के से स्टार्ट होता है, आप लोग होमवर्क में लिख लेंगे, ठीक है। ये देखिए कई लोग तो आंसर भी कर दिए, वेरी गुड, क्या बात है भाई, ये होना चाहिए बिल्कुल। अगले क्वेश्चन बढ़े, हाँ बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं आप लोग, ठीक है, ये आप लोग होमवर्क जरूर करिएगा दोस्तों, जिससे बाकी लोग भी देखेंगे ना तो उनको भी याद हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते, अगला सवाल, convex mirror, convex mirror are used as rear view mirror in cars and motor vehicle due to which of the following characteristics property, ठीक है। उत्तल दर्पण, कौन से दर्पण? उत्तल दर्पण का उपयोग कारों और मोटर वाहनों में पीछे देखने के दर्पण के रूप में किया जाता है, जो निम्नलिखित में से आ, किसके कारण हो, होता है? It forms inverted image of the object, it forms real image of the object, it forms larger image of the object, या it forms smaller image as compared with the object. जल्दी से बताइए। सी ऑप्शन कई लोग कह रहे हैं, कई लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा डी। आप लोगों ने देखा भी होगा उस मिरर पे लिखा होता है, कभी आप लोग गौर करिएगा, बाइक का देख लीजिए या फिर कार की जो साइड मिरर होती है उसमें लिखा होता है कि जो ऑब्जेक्ट की आप साइज देख रहे हो वो दोस्तों उससे बड़ी है, ऐसा लिखा होता है, ठीक है। तो इट फॉर्म्स स्मॉलर इमेज, वो छोटी छोटी इमेज दिखाती है कंपेयर्ड विद द ऑब्जेक्ट, जो ऑब्जेक्ट का रियल जो है साइज उससे छोटी छोटी साइज दिखाते हैं, जिससे आपको पूरा कवर होके दिख जाए साइड मिरर में, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े। हाँ, यहां पर राहुल ने लिखा है object in the mirror are closer than they appear, ठीक है, क्योंकि दोस्तों बहुत छोटे छोटे दिखा रहा होता है तो एक्चुअली वो बहुत पास में होते हैं, हमें लगता जरूर है कि उसमें दूर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, in how many cities did Maharaja Jai Singh to build Jantar Mantar. आपसे ये कह रहे हैं कि महाराजा जयसिंह जो है द्वितीय, उन्होंने कितने शहरों में जंतर मंतर का निर्माण करवाया था? पांच, तीन, एक या फिर दो शहर में, कितने शहर में करवाया था? तो यहां पे कह रहे हैं सर पांच होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं सर दो होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहेंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जितने लोग पांच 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 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए पांच शहर कौन कौन से हैं, ठीक है। सबसे पहले तो जयपुर याद रखिए, जयपुर तो याद भी होगा, कोई याद करवाने की जरूरत नहीं है। न्यू दिल्ली याद रखिए, तो ये भी तो याद ही होता है, कहाँ ही भूलते हैं आप लोग, ठीक है। एक मथुरा, कौन सा? मथुरा है।
ठीक है, मथुरा में भी आपको मिलेगा, वाराणसी में मिलेगा, कहां पे? वाराणसी मिलेगा। और एक कौन सा शहर छूट रहा है? ये तो पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया और चौथा हो गया। एक शहर छूट रहा है और एक शहर वो कौन सा है, फटाफट से आप लोग कमेंट करके बता दीजिए, सभी लोग बताइए। यस, आकांक्षा ने सबसे पहले बताया उज्जैन, शर्मा जी बिल्कुल सही है, उज्जैन, ठीक है। पांचवा जो होगा वो उज्जैन हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगर ये पूछा जाए कौन सी सेंचुरी में बनवाया गया, तब आप आंसर करिएगा कि 18वीं सेंचुरी में बनवाया गया, एटीन्थ सेंचुरी में बनवाया गया। लेकिन पूछेंगे कि इन दोस्तों जो पांच जंतर मंतर बने थे ये कितने ईयर्स के बीच में बने थे, तब आप आंसर कर पाओगे यहाँ पे 1724 से लेके 1735 एडी के बीच में ये बनवाए गए थे, ये आपको ध्यान रखना है। पांच शहर कौन से हैं? जयपुर, न्यू दिल्ली, मथुरा, वाराणसी और उज्जैन, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़े, चलिए अगले सवाल पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, which of the following statement is correct, correct with reference to the government of India act 1935। आपको बताना है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 था उसके संबंध में कौन सा कथन सही है। कह रहा है कि an all India federation consisting of provinces and princely state as units came into existence after this act. It proposed for the abolition of diarchy both in the provinces and the uh, center. It extended the principle of communal representation by providing separate electorate for women and labor. It introduced bicameralism in 5 out of 11 provinces. क्या होगा correct answer? D option, D option कह रहे हैं करेक्ट आंसर यहां क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा option number C. It extended the principle of communal representation by providing separate electorates for women and labor is the correct answer. C जितने लोग कह रहे हैं, डी ऑप्शन नहीं होगा यहाँ पे, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चले आगे की तरफ। और दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 क्यों इंपॉर्टेंट है? तो दोस्तों आपको याद रखना है, सबसे पहले अबोलिश किया गया, जहां पे डायरार्की जो है उसको अबोलिश कर दिया गया था। अडॉप्ट कब किया गया था डायरार्की? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में, ठीक है। लेकिन अबोलिश कब किया गया? जीओआई 1935 में। किसको अबोलिश किया गया? डायरार्की को किया गया, ठीक है। उसके अलावा यूपीएससी यहीं से लिया गया, ऑल इंडिया सर्विसेज कौन सा? ऑल इंडिया सर्विसेज भी यहीं से लिया गया। इमरजेंसी, इमरजेंसी भी यहीं से ली गई, ठीक है। जुडिशियल सिस्टम, क्या जुडिशियल सिस्टम भी यहीं से लिया गया। अब देखिए बहुत से लोग को कंफ्यूजन होता है जुडिशियल सिस्टम और जुडिशियल रिव्यू में। Judicial system government of India act 1935, judicial review, judicial review हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर कोई भी कार्रवाई होती है उसको रिव्यू होना चाहिए, राइट, जुडिशियल रिव्यू होना चाहिए। तो यहां पर याद रखिएगा ये लिया गया यूएसए से। कहां से लिया गया? यूएसए से लिया गया। अब देखिए इमरजेंसी में भी बड़ा कंफ्यूजन होता है। आपातकाल जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया गया, लेकिन कौन से मौलिक कर्तव्य जो है, सॉरी मौलिक अधिकार जो है वो सस्पेंड किए जाएंगे, वो कहां से लिया गया है? तो लिया गया है जर्मनी से, ठीक है। जर्मनी से क्या लिया गया है? Suspension of Fundamental right during emergency, ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों। चलिए बहुत ही बढ़िया, तो अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, which city of Uttar Pradesh is famous for chikan embroidery work. ठीक है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जो है यहाँ पे शहर चिकन कढ़ाई के लिए काम के लिए प्रसिद्ध है? लखनऊ, कानपुर, वाराणसी और आगरा। यहाँ पे कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए। ओके, बाकी लोग चलिए, जितने लोग लखनऊ लखनऊ कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Lucknow is the correct answer, A option. अच्छा, लखनऊ जो है ये कौन सी नदी के किनारे है? तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो क्या ये गंगा नदी के किनारे है? नहीं, ये गोमती नदी के किनारे है। किसके? गोमती नदी। तो गलती मत करिएगा, ठीक है। लखनऊ को ही क्या कहा जाता है? नवाबों का शहर कहते हैं। किस क्या कहते हैं? नवाबों का शहर कहा जाता है, नवाबों का सिटी, ठीक है, सिटी ऑफ नवाब्स कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। कानपुर को क्या हम लोग लेदर सिटी कहते हैं? क्या कानपुर को leather city, leather city of India, ठीक है। अच्छा, वाराणसी को क्या कहते हैं? वाराणसी को म्यूजिकल सिटी कहते हैं। क्या म्यूजिक सिटी कहते हैं? या फिर इसी को ओल्डेस्ट सिटी भी कहा जाता है, ठीक है, ओल्डेस्ट सिटी ऑफ इंडिया कहते हैं, ठीक है। आगरा कौन से नदी के किनारे है? ये यमुना नदी के किनारे है। कौन से? यमुना नदी। और जबकि कानपुर और वाराणसी कौन से नदी के किनारे हैं? ये दोस्तों क्या गंगा नदी के किनारे हैं क्या? जल्दी से बताइए। बहुत ही बढ़िया, यहाँ पे जोकर, अनुष्का, जोहा, वेरी गुड। अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। Under which tab do you find the macro feature in MS Word? MS Word में आपको मैक्रो जो फीचर है वो किस टैब में मिलता है? होम, इंसर्ट, रिव्यू और व्यू। दोस्तों मैक्रो आप लोगों ने देखा होगा, कई बार आप अपने तरीके से जो फॉर्मेट रखते हो उसको आप मैक्रो में कन्वर्ट कर देते हो। डायरेक्टली मैक्रो में पुट क्लिक करने से सारा जो है दोस्तों कंटेंट आपके फॉर्मेट में हो जाता है। उसको वो कहां पर मिलेगा आपको? वो मिलेगा दोस्तों आपको व्यू में। कई लोग इंसर्ट में कह रहे हैं, इंसर्ट में नहीं मिलेगा। व्यू दोस्तों सबसे कॉर्नर में होता है। जैसे पहले यहाँ पे होम होगा, फिर इंसर्ट होगा, फिर समथिंग समथिंग करके लास्ट में व्यू होगा, ठीक है। तो व्यू में मिलता है आपको मैक्रो, ठीक है। चले आगे, चलिए अगला question, which of the following is not a part of the axial skeleton? निम्नलिखित में से कौन सा जो है आक्षी कंकाल का हिस्सा नहीं है? स्कल, स्टर्नम, फोरलिम्ब और रिब्स। जल्दी जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए डी ऑप्शन, डी ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, फोर लिम्ब। जो अंग अंग होता है वो यहां पर जो है एक्सियल स्केलेटन का पार्ट नहीं होगा, ठीक है, ये याद रखिएगा। अच्छा, बोन के अध्ययन को क्या कहा जाता है? स्टडी को क्या कहते हैं? तो ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑस्टियोलॉजी कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, हड्डी के अध्ययन को। अगला question, which of the following is not not a property of amino acid? ठीक है, निम्नलिखित में से क्या अमीनो एसिड का गुण नहीं है? यहां पे colourless, crystalline solid, water insoluble या इट बिहेव लाइक सॉल्ट। क्या होगा यहां पे?
यहां पे कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए, ठीक है। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर? चलिए जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर होना चाहिए बी ऑप्शन, उनका गलत होगा। जो लोग सी कह रहे हैं वेरी गुड, यहाँ पे आ, शर्मा जी और यहाँ पे वेनेसा, बहुत ही बढ़िया। और किसने आंसर किया है? संदीप जी, बहुत ही बढ़िया। Shubham very good, correct answer होगा सी। ये वाटर इनसॉल्युबल होता है, ये दोस्तों पानी में घुलता नहीं है, इसलिए दोस्तों यहाँ सॉरी ये पानी में घुल जाता है कह रहे हैं, तो पानी में कह रहा है अघुलन अघुलनशील है। ये कथन जो है गलत है, कथन हमें गलत बताना था। ये पानी में घुल जाता है, अमीनो एसिड जो है पानी में घुलता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, आपसे पूछा जाता है कौन सा अंग जो है हमारे बॉडी में अमीनो को जो है नाइट्रोजन या फिर नाइट्रोजनस पार्ट को जो है यूरिया में कन्वर्ट करता है, ठीक है, नाइट्रोजनस पार्ट को यूरिया में कन्वर्ट करता है, वो कौन सा पार्ट है? सभी लोग फटाफट से बताएंगे कौन सा अंग है, जल्दी से बताइए। जल्दी में गलती हो गया। <laughs> ओके, लीवर, लीवर, लीवर कौन सा? जॉनी लीवर? <laughs> नहीं, liver is the correct answer. जितने लोग लीवर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़, और लीवर ही बाइल जूस क्रिएट करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अंडर the Delhi Sultanate system of taxation khums, khums means dash, ठीक है। दिल्ली सल्तनत की जो कराधान प्रणाली के तहत खम्स का अर्थ क्या था? A tax on the property of the Muslim, a tax collected initially from the non-Muslim peasant but later included even Muslim peasant, a tax on mines, treasure troves and a share of war booty, या इनमें से कोई भी नहीं। यहाँ पे sir B option, B option, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, a tax on mines, treasure troves and share on यहाँ पे वॉर बूटी को कहा जाता था खम्स। क्या कहते थे? खम्स कहते थे। ये आपको याद रखना है। कई लोग यहाँ पर बी ऑप्शन कह रहे हैं, लेकिन करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? Option number C correct answer हो जाएगा। अच्छा दोस्तों, अभी आपके एग्जाम में पूछा गया था, अभी जो सिलेक्शन फेज का एग्जाम चल रहा है उसमें पूछा था कौन सी सल्तनत, कौन सी सल्तनत ने जो है सदर्न पार्ट पे, सदर्न इंडिया में जो है विजय प्राप्त की थी, वो आपसे पूछा गया था। बताइए कौन सी थी, ये आपसे पूछा गया था। तो वहां पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? खिलजी डायनेस्टी। अगर डायनेस्टी पूछेगा तो खिलजी डायनेस्टी हो जाएगी। अगर दोस्तों राजा पूछेगा तो कौन से राजा हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। आपको याद होगा अलाउद्दीन खिलजी ने अपने कमांडर को भेजा था, ठीक है। कमांडर कौन था यहाँ पे? मलिक कफूर। कौन था? मलिक कफूर, जो कि जीत कर आया था दक्षिण भारत को, और इसलिए इसको हजार दिनार ऑफर भी किए गए थे, है ना। चले आगे, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, ठीक है। During a clear night, clear night sky, bright light streaks are often visible, they are called shooting star, they are actually dash, ठीक है। एक स्वच्छ रात्रि आकाश के दौरान अक्सर चमकीली प्रकाश जो है धारियां दिखाई देती हैं, उन्हें शूटिंग स्टार या फिर टूटता तारा कहा जाता है। वे वास्तव में क्या होते हैं? कॉमेट, प्लेनेट, फॉलिंग स्टार या फिर मिटियोर्स। क्या होते हैं ये? कॉमेट, कॉमेट कह रहे हैं, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे मिटियोर्स हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। क्या हो जाएगा? मिटियोर्स कहेंगे इसको हम लोग। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
हाँ हाँ जी, जितने लोग मिट्योर्स कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए एक्चुअली ये दोस्तों आपको जलता हुआ क्यों दिखाई देता है, जैसे ही ये है पृथ्वी, ठीक है, पृथ्वी का ये एनवायरनमेंट है, ठीक है, ये एटमॉस्फेयर है। हमारे एटमॉस्फेयर में आपको पता है बहुत सारी गैसेस है। क्या है, गैसेस है, जैसे नाइट्रोजन गैस हो गई, ऑक्सीजन गैस हो गई, कार्बन डाइऑक्साइड गैस हो गई। जैसे ये अंदर एंटर करता है, अंदर एंटर करते ही यहाँ पे क्या होता है, इसके फ्रिक्शन लगता है और फ्रिक्शन की वजह से क्या होता है, ये जलता है और जलने की वजह से ये आपको क्या होता है, पीछे की तरफ इस तरीके से क्या दिखाई देता है, चमकीली सी धार दिखाई देती है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अलग क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। The first news print paper mill India was set up in dash. Bharat में पहली अखबारी कागज मिल कहां पे स्थापित की गई थी? आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और वेस्ट बंगाल। यहां पे क्या सर होना चाहिए? वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल, तो करेक्ट आंसर यहां पे होगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश का नेप नगर आपने सुना होगा, नेप नगर है ना, तो ये आपको ध्यान रखना है, मध्य प्रदेश। अच्छा दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए विश्व में सबसे पहले पेपर कहां पे खोजा गया, पेपर कहां पे पाया गया, किस देश में, ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, जल्दी से बताइए। चाइना, चाइना, वेरी गुड, जितने लोग चाइना कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है, चाइना, इसको चाइना बोलते हैं लेकिन इसके पास चैन नहीं है, ठीक है, ये चैन <laughs> सबको परेशान करके रखा है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, व्हाट इज ड्राई आइस, ठीक है, शुष्क बर्फ क्या है, ठीक है, ice having no water of crystallization, ice that does not melt, solid carbon dioxide, या इनमें से कोई भी नहीं। यहां पे बताइए फटाफट से, थ्री थ्री कह रहे हैं, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहा जाता है यहाँ पे, ड्राई आइस कहते हैं। अगला question, the major constituent of air is, वायु में प्रमुख घटक क्या है? नाइट्रोजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है या फिर हाइड्रोजन है? क्या होगा यहाँ पे? जल्दी जल्दी से आंसर करेंगे। यहाँ पे नाइट्रोजन, नाइट्रोजन, जितने लोग नाइट्रोजन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? नाइट्रोजन हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। नाइट्रोजन सबसे ज्यादा मात्रा में नाइट्रोजन होता है अठहत्तर प्रतिशत, ठीक है, फिर उसके बाद ऑक्सीजन होता है इक्कीस प्रतिशत, ठीक है, मतलब बीस दशमलव पाँच छह प्रतिशत होता है वैसे ऑक्सीजन, ठीक है, और फिर उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड होता है zero point nine three something percent होता है, फिर आर्गन होता है, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछ रहे sanitation is more important than independence, who said this, ठीक है, स्वच्छता, स्वच्छता स्वतंत्रता से अधिक महत्वपूर्ण है, ये किसने कहा था? सी राजागोपालाचारी, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जी। किसने कहा था ये?
ऐसे दोस्तों बातें सिर्फ महात्मा गांधी जी कर सकते हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? जितने लोग महात्मा गांधी जी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, सभी लोग एक होमवर्क लिख लीजिए, फोर्थ होमवर्क। यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाएगा जो नोडल कांग्रेस था उसकी स्थापना कब की गई थी महात्मा गांधी जी के द्वारा, ठीक है। चलें आगे, अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा। In which of the following annual session of INC Sir William Wedderburn presided the annual session of INC? ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस वार्षिक अधिवेशन में सर विलियम वेडरबर्न ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? 1888, 1910, 1911 या 1915? यहाँ पे कह रहे सर 1888 होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहेंगे यहाँ पे? चलिए, जितने लोग 1888 1888 कह रहे हैं उनका यहाँ पर क्या होगा? गलत होगा। 1910 करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? 1910। अगला सवाल, which of the following may cause earthquake? निम्नलिखित में से कौन जो है भूकंप का कारण बन सकता है? क्या ये volcanic eruption, tsunami, large reservoir या फिर more than one option is correct? कौन यहाँ पे अर्थक्वेक का कारण बन सकता है? और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से क्या करेंगे दोस्तों, लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। यहाँ पे कह रहे सर डी ऑप्शन, कुछ लोग कह रहे sir B option, correct answer यहाँ पे क्या होगा? D option, more than one option is correct. ठीक है, किसकी बात कर रहा है? कह रहा है अर्थक्वेक। अर्थक्वेक किसकी वजह से हो सकता है दोस्तों? यहाँ पे सुनामी वेव्स की वजह से भी हो सकता है। क्या सुनामी वेव्स कब आते हैं दोस्तों, जल्दी से बताइए। और वॉल्केनिक इरप्शन कब होता है? यहाँ पे जो है इंट्रूसिव फोर्स की वजह से होते हैं दोनों के दोनों, है ना। ठीक है, देखिए लार्ज, देखिए लार्ज रिजर्वायर जो डैमेज होता है ये भी टेक्टोनिक प्लेट्स की वजह से होता है, वॉल्केनिक इरप्शन होता है ये भी दोस्तों किसकी वजह से होता है? टेक्टोनिक प्लेट्स की वजह से होता है। मतलब ये दोनों के दोनों इंट्रूसिव फोर्स की वजह से होते हैं। ठीक है, और दोस्तों यही कारण बन सकते हैं अर्थक्वेक का। मे कॉज लिखा है, मे कॉज, ठीक है, मेन कॉज तो टेक्टोनिक प्लेट है, उसके बाद दोस्तों ये दोनों भी हो सकते हैं। चले आगे, चलिए अगला question, Who was the first speaker of the Lok Sabha of India? Bharat के पहले लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन बने? सरोजिनी नायडू, गणेश वासुदेव मावलंकर, पंडित जवाहरलाल नेहरू और सर्वपल्ली राधाकृष्णन। स्पीकर ऑफ दोस्तों आपसे पूछा लोकसभा, जीवी जीवी मावलंकर, जितने लोग कह रहे हैं गणेश वासुदेव मावलंकर, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रेजेंट में कौन है? ओम बिरला जी हैं। ठीक है, चलिए अगला question, which of the following was the part of the team that invented the atomic bomb? दोस्तों एटॉमिक बॉम्ब किसने डिस्कवर किया था? अल्फ्रेड नोबेल ने, जूलियस ओपेनहाइमर में, जॉन डाल्टन और रॉबर्ट बेकन ने। बी डी ए सी क्या होगा यहाँ पे? यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए वन वन वन, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा वन विच इज बी, मतलब यहाँ पे जूलियस ओपेनहाइमर जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अल्फ्रेड नोबेल ने किसकी दोस्तों खोज की थी? डायनामाइट की खोज की थी। किसकी खोज की थी? डायनामाइट की खोज की थी। ठीक है, अगले सवाल बढ़े। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने क्या किए, हमने मिक्स क्वेश्चन किए हैं फॉर ssc cgl, और ये डेली क्लास होती है मंडे टू फ्राइडे दोपहर को दो से तीन बजे, जहां पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कर सकते हैं सीजीएल के क्वेश्चंस की तैयारी।
और दोस्तों इसकी पीडीएफ कहां पे मिलेगी? टेलीग्राम पे। कैसे मिलेगी? सिंपली टेलीग्राम पे जाइए और सिर्फ सर्च करिए at the rate Gaurav sir testbook, वहां पे एक पब्लिक ग्रुप मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लेंगे, वहां पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाती हैं, ठीक है। वहां पे यूट्यूब सेशंस के अपडेट्स मिलते हैं, डेली पीडीएफ मिलते हैं, क्विजेज होते हैं, डायरेक्ट आप लोग दोस्तों इंटरेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे प्लेलिस्ट आप कैसे देख सकते हो, तो सिंपली आप कहाँ पे चले आओ, यूट्यूब पे। यूट्यूब पे जाने के बाद आपको जाना है super coaching SSC and railway by Testbook channel पर। जैसे ही आप उस चैनल पे जाओगे ना, स्क्रॉल डाउन करोगे, आपको देखिए यहाँ पर एक प्लेलिस्ट मिलेगी, डेली करंट अफेयर की प्लेलिस्ट। यहाँ पर आप जुड़ सकते हो मेरे साथ। मंडे टू फ्राइडे क्लास होती है सुबह छः से सात बजे। और सीजीएल के लिए प्लेलिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी, gk by gaurav sir, और बाकी इंग्लिश की क्लासेस, रीजनिंग की क्लासेस, मैथ्स की क्लासेस, सारी प्लेलिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी सीजीएल 2023 में। अब कोर्स कैसे अवेल करना है, जो कई लोग पूछ रहे थे, तो सिंपली जो लाइव सेशन चल रहा है इसी पे जाएंगे। लाइव सेशन में जाने के बाद सबसे पहले तो क्या करेंगे, स्क्रॉल डाउन करके लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे जिन्होंने अभी तक नहीं किया है। और यहाँ पर जैसे ही आप ssc सुपर कोचिंग देखेंगे, लिंक दी गई है, इसको क्लिक करिए, आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा जहां पर आपको सारी डिटेल मिलती है। जैसे ही आप यहां पर आओगे, सुपर टीचर्स कौन-कौन पढ़ाने वाले हैं आपको ये दिख जाएगा, ठीक है। डेमो क्लासेस आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, लाइव सीरीज आप देख सकते हैं किन की किन की लाइव सीरीज है, टेस्ट सीरीज आपको मिलेंगी, ठीक है। स्टडी नोट्स कौन-कौन से मिलने वाले हैं वो आप चेक कर सकते हो। और फिर प्राइसिंग पे जाओगे ना तो आपको यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन मेनली हैं, 24 महीना, 12 महीना, 6 महीना, ठीक है। आपको जो भी यहाँ पे प्लान लेना है आप उसको ले सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं कूपन कोड। इसमें ऑलरेडी कूपन कोड अप्लाइड है गौरव एम, अगर नहीं अप्लाइड रहेगा तो आप लगा सकते हैं G A U R A V M और अप्लाई कर देंगे तो आपको जो है ये डिस्काउंटेड फॉर्म में आपको मिल जाएगा। और साथ में एक्स्ट्रा वैलिडिटी, मतलब 6 महीने पे 3 महीना एक्स्ट्रा, 12 पे 6 महीना और 24 पे 12 महीना एक्स्ट्रा मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों फिर इस सेशन को यहीं पे करते हैं समाप्त। सेशन अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी क्लास आपकी छूटे ना। मिलेंगे अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए आप रखिएगा अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।